So good morning guys, और Current Affairs के रिवीजन वाले वीडियो में सबसे पहले हम पुराने महीने के Current Affairs का रिवीजन करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न क्या है? Our only home a climate appeal to the world नाम की बुक को किसने लिखा है? दलाई लामा ने लिखा है। वैसे अभी दलाई लामा जी के ऊपर भी एक बुक लिखी गई थी, इनकी बायोग्राफी लिखी थी किस नाम से? His holiness the fourteenth Dalai Lama an illustrated biography, और उसको लिखा था तेनजिन गेये टेथोंग ने। फिर है किसे केन्या में भारतीय उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा वीरेंद्र पॉल को। केन्या इसकी कैपिटल नैरोबी है और नैरोबी में आपको यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का हेडक्वार्टर भी मिलेगा और यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के अध्यक्ष है इंगर एंडरसन, जो कि खुद डेनमार्क से हैं। केन्या की करेंसी केन्यन शिलिंग है और प्रेसिडेंट है उहुरु केन्याटा। फिर है किसे धर्मपद पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा सुदर्शन साहू को, को। फिर है फूड सिस्टम विजन प्राइज जीतने वाले ईट राइट इंडिया आंदोलन को किस संगठन के द्वारा लागू किया गया? तो आंसर होगा FSSAI, food safety and standard authority of India. FSSAI के चेयरमैन है रीटा टायोटिया और सीईओ हैं अरुण सिंघल। फिर steel authority of India SAI limited के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा सोमा मोंडल को। एक दिलीप ओमान का नाम भी याद रखो, अब ये इंडियन स्टील एसोसिएशन के नए प्रेसिडेंट बने थे। फिर एक किसने कनेक्टिंग कम्युनिकेटिंग चेंजिंग नाम की बुक को रिलीज किया? तो आंसर होगा हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने। तो हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट हैं वेंकैया नायडू जी हैं, इनके तीन साल पूरे होने पर इस बुक को रिलीज किया गया। फिर अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया? बारह अगस्त को मनाते हैं। और राष्ट्रीय युवा दिवस national youth day Swami Vivekananda ji के जन्मदिन को यानी कि बारह जनवरी को मनाते हैं। फिर है कौन most valuable player of the year बन गए थे? तो आंसर होगा क्रिस्टियानो रोनाल्डो। फिर है कोविड नाइन्टीन के खिलाफ वैक्सीन को मंजूरी देने वाला पहला देश बना था रशिया, और उसकी जो वैक्सीन थी पहली वाली उसका नाम था स्पुतनिक वी। फिर है किसने आई सी ए आर यानी कि Indian council of agricultural research का डेटा रिकवरी सेंटर कृषि मेघ को लॉन्च किया? तो हमारे जो कृषि मंत्री है नरेंद्र सिंह तोमर, उन्होंने ही। उनका निर्वाचन क्षेत्र है मुरैना, मध्य प्रदेश। बढ़ते हैं आगे। फिर है इंटरनेशनल शेफ डे, ये हमने कब मनाया? तो आंसर होगा बीस अक्टूबर को, जिसकी थीम थी healthy food for the future. वैसे बीस अक्टूबर को वर्ल्ड ऑस्टियोपोरोसिस डे भी हमने मनाया था।
और 20 अक्टूबर को इस बार हमने वर्ल्ड स्टैटिस्टिक डे भी मनाया। हर पाँच साल में एक बार मनाते हैं ये विश्व सांख्यिकी दिवस। फिर है अभी एक ऑटोबायोग्राफी है पोर्ट्रेट्स ऑफ पावर नाम से, इसको भी रिलीज़ किया था हमारे पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह ने, ये उन्हीं की आत्मकथा है। फिर है भारतीय प्रधानमंत्री अभी किस देश के पचासवें स्वतंत्रता दिवस समारोह में शामिल होंगे? ये अगले साल होंगे, अभी इनको न्योता मिल गया, तो आंसर होगा बांग्लादेश। फिर है भारत का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क ये कहाँ पे स्थापित किया जाएगा? तो आंसर होगा असम में। अभी जो हमारे सड़क व परिवहन मंत्री हैं नितिन गडकरी जी, उन्होंने असम में देश के पहले मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क की आधारशिला रख दी है। फिर है 200 आईपीएल मैच खेलने वाले पहले क्रिकेटर बन गए कौन? महेंद्र सिंह धोनी बन गए। उसके अलावा आईपीएल में ही अभी जो चले थे तेरहवें आईपीएल यूनाइटेड अरब अमीरात में, उसमें 100 मैच जीतने वाले ये पहले कप्तान बनने, चेन्नई सुपर किंग के कप्तान है ये। और अभी वाला आईपीएल किसने जीता? मुंबई इंडियंस ने, पांचवी बार जीत चुका है वो, पांच बार, सबसे ज़्यादा बार वो जीत चुका है। फिर है किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मो विद्युत पोर्टल को लॉन्च किया या शुरू किया? देखो मो आ गया ना, तो आंसर इसका होगा उड़ीसा। किसी भी योजना पोर्टल के आगे अगर मो आ जाए तो आंसर उड़ीसा करो। फिर है भारत के किस राज्य में 2019 में सबसे ज़्यादा घरेलू पर्यटक दर्ज किए गए? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश में। फिर है OECD यानी कि organisation for economic cooperation and development, जिसका हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में है। तो अभी OECD international migration outlook report में भारत किस नंबर पे रहा? दूसरे नंबर पे। फिर है किस देश ने सेंट, सेंट मतलब होता है stand off anti tank missile, तो सेंट मिसाइल का सफल परीक्षण अभी किसने किया? भारत ने किया, भारत ने किया। तो ये एक एंटी टैंक मिसाइल है जिसे डीआरडीओ ने डेवलप किया, जिसकी रेंज है 15 से 20 किलोमीटर। फिर है किसने आयुष्मान सहकार योजना शुरू की? हमारे कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने। इसका उद्देश्य है ग्रामीण क्षेत्रों में स्वास्थ्य सेवाओं में परिवर्तन लाना। बढ़ते हैं आगे। तो चलिए कल के Current Affairs को रिवाइज कर लेते हैं। पहला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, किसने लीलावती पुरस्कार 2020 को लॉन्च किया? तो आंसर होगा रमेश पोखरियाल निशंक ने, हमारे शिक्षा मंत्री हैं ये। तो महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए इस पुरस्कार को शुरू किया है। फिर वर्ष के अंत में विश्व का नंबर वन खिलाड़ी रहने की ट्रॉफी किसे मिली है, किसने जीती है? तो आंसर होगा नोवाक जोकोविच ने, ये सर्बिया के टेनिस प्लेयर है। फिर है माल्डोवा के राष्ट्रपति कौन बन गई? तो आंसर होगा माइया संडू, और इसकी कैपिटल चिएनुआओ होती है और करेंसी है माल्डोवन लियू। फिर है किस बैंक ने करंट अकाउंट सेविंग अकाउंट अभियान को शुरू किया? तो आंसर होगा कर्नाटक बैंक ने। कर्नाटक बैंक की कैपिटल बेंगलुरु है, इसके M D C O Mahabaleshwar M S हैं और इसकी टैगलाइन होती है your family bank across India. फिर है विश्व शौचालय दिवस, वर्ल्ड टॉयलेट डे, हमने 19 नवंबर को मनाया और इसकी थीम थी सस्टेनेबल sanita sanitation and climate change. और 19 नवंबर को ही नेशनल इंटीग्रिटी राष्ट्रीय एकीकरण दिवस भी मनाया गया था। इंदिरा गांधी जी की जयंती को मनाते हैं ये। और 19 नवंबर को इस बार विश्व दर्शन दिवस वर्ल्ड फिलोसफी डे मनाया, वर्ल्ड फिलोसफी डे मनाया। नवंबर का तीसरे गुरुवार को मनाया जाता है ये, तो इस बार ये 19 नवंबर को आया। फिर है विजयनगर, ये किस राज्य का अभी इकतीसवां जिला बन गया? तो आंसर होगा कर्नाटक का। फिर है किसे फाइनेंस पीयर का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया? तो आंसर होगा रोहित शर्मा को। राजीव गांधी खेल रत्न में पुरस्कार भी मिला था इस बार इनको। फिर है भारत की पहली हरित ऊर्जा अभिसरण परियोजना ग्रीन एनर्जी कन्वर्जेंस प्रोजेक्ट किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो आंसर होगा गोवा। फिर है किस राज्य ने वात्सल्य योजना और समर्थ योजना लॉन्च की है अनाथ व बेसहारा बच्चों के लिए? तो आंसर होगा Rajasthan. फिर है सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटरों की टॉप 500 में भारत का जो परम सिद्ध है वो किस स्थान पे रहा? तो आंसर होगा 63 नंबर पे। तो टॉप 500 में भारत के तीन सुपर कंप्यूटर रहे और टॉप पे रहा जापान का फुगाकू नाम का जो सुपर कंप्यूटर है वो। फिर है आईएसओ सर्टिफिकेशन पाने वाला अभी शहर कौन सा बना था? भुवनेश्वर बना था। तो भुवनेश्वर जो कि उड़ीसा की कैपिटल है, ये फेकल स्लज और सेप्टेज मैनेजमेंट के लिए आईएसओ सर्टिफिकेट पाने वाला पहला शहर बना। फिर है किस देश ने 10 वर्षीय गोल्डन वीज़ा को जारी करने की घोषणा की? तो आंसर होगा यूनाइटेड अरब अमीरात ने। बढ़ते आगे। तो स्टैटिक क्वेश्चंस को कवर करते हैं। पहला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, वर्ल्ड वाटर मॉनिटरिंग डे विश्व जल निगरानी दिवस कब मनाया? 18 सितंबर को, जिसकी थीम रही थी सॉल्व वाटर। फिर है आरबीआई के अब तक सबसे कम समय के जो गवर्नर रहे उनका नाम बताइए। आंसर होगा अमिताभ घोष। ये मात्र 21 दिन के लिए आरबीआई के गवर्नर रहे थे, सोलहवें नंबर के ये गवर्नर थे और अभी इनका निधन भी हो चुका है वैसे, तो इनका नाम अभी न्यूज़ में भी था। वैसे अभी वर्तमान में आरबीआई के जो गवर्नर हैं आ, उनका नाम है शक्तिकांत दास। फिर एक ग्लोबल सिटी इंडेक्स 2020 जो आया था उसमें टॉप पे रहा सिंगापुर, सेकंड पे रहा था फिनलैंड की कैपिटल हेलसिंकी, तीसरे पे ज्यूरिख। और भारत में बात करेंगे तो दिल्ली 86 नंबर पे था, हैदराबाद 85 नंबर पे था और मुंबई 93 नंबर पे था। फिर है सूडान, सूडान जो कि नॉर्थ अफ्रीकन कंट्री है, इसकी कैपिटल बताओ, खार्तुम है। फिर है Rajasthan रॉयल्स के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? शेन वॉर्न है, फिर से बन गए अभी ये। फिर है Jinnah his success failure and role in history नाम की बुक को लिखा इश्तियाक अहमद ने। फिर है ग्लोबल हाउस प्राइस इंडेक्स 2020 में भारत की रैंक रही क्या? 54 और इसमें टॉप पर रहा टर्की। फिर है Paytm फर्स्ट गेम्स के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने? सचिन तेंदुलकर बने हैं। तो इंपॉर्टेंट डेज की बात कर लेते हैं। पहला प्रश्न पूछा जा रहा है वर्ल्ड चेस डे कब मनाया? तो आंसर होगा 20 जुलाई को।
जिसकी थीम रही थी चेस फॉर रिकवरिंग बेटर। फिर है नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे, ये हमने 23 जुलाई को मनाया, राष्ट्रीय प्रसारण दिवस। अच्छा, अब ध्यान देना, ये तो हो गया नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे। अभी नवंबर के अगर आप Current Affairs पढ़ते होंगे तो हमने कई बार पढ़ा है पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टिंग डे, लोक सेवा प्रसारण दिवस हम मनाते हैं। कब? 12 नवंबर को, तो वो भी याद रखो। फिर है world IVF day, in vitro fertilization day 25 जुलाई को मनाते हैं। फिर है वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे, जुलाई को मनाते हैं और इसकी थीम रही थी हेपेटाइटिस फ्री फ्यूचर। फिर है world nature conservation day 28 जुलाई को मनाया, मतलब विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस। फिर इंटरनेशनल टाइगर डे, विश्व बाघ दिवस 29 जुलाई को मनाते हैं। एक लायन डे भी होता है, शेर दिवस, जो हम 10 अगस्त को मनाते हैं। फिर है विश्व संस्कृत दिवस, यह हम मनाते हैं 3 अगस्त को। फिर है नेशनल हैंडलूम डे, ये हम 7 अगस्त को मनाते हैं। फिर है विश्व आदिवासी दिवस यानी कि वर्ल्ड ट्राइबल डे, ये 9 अगस्त को मनाते हैं। 9 अगस्त को वैसे नागासाकी दिवस भी मनाया जाता है और हीरो हिरोशिमा दिवस हम 6 अगस्त को मनाते हैं। फिर है वर्ल्ड बायोफ्यूल डे, विश्व जैव ईंधन दिवस, ये हम 10 अगस्त को ही मनाते हैं और इसकी थीम रही थी बायोफ्यूल टुवर्ड्स आत्मनिर्भर भारत। तो गाइज ये था आज का हमारा Current Affairs का रिवीजन वाला वीडियो। देखिए वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और सबसे इंपॉर्टेंट इसे शेयर करना मत भूलना अपने दोस्तों के, के साथ में। और देखिए अब आप लोगों के रिक्वेस्ट पे टॉपिक वाइज Current Affairs हमने अपलोड करना स्टार्ट कर दिया और उसमें भी सबसे इंपॉर्टेंट बात मंथली वाइज, जैसे अक्टूबर मंथ उठाया तो उसके टॉपिक वाइज Current Affairs को हम लोग कवर कर रहे हैं। जैसे अपॉइंटमेंट ले लिया तो अक्टूबर में जितने भी अपॉइंटमेंट्स नियुक्तियां हुई है उनको कवर कर लेंगे, फिर Awards उठाएंगे, फिर रैंकिंग एंड इंडेक्सेस उठाएंगे। तो इसी तरह से टॉपिक्स वाइज हम कवर कर रहे हैं। मैं इनके वीडियो भी अपलोड करूंगा और इनके ऑडियो भी अपलोड करूंगा, ताकि आप अगर खबरी एप्लीकेशन पे मुझे फॉलो कर रखा होगा आपने और डेली Current Affairs के या स्पेशल टॉपिक्स के जो मैं ऑडियो अपलोड करता हूँ वो अगर आप सुनते होंगे तो वहाँ इनके भी ऑडियो सुन करके आप एनी टाइम, किसी भी टाइम जब आप वीडियो नहीं देख पा रहे हो या जब आपके पास टाइम फ्री है तो आप वो ऑडियो सुन के भी इनका रिविज़न कर सकते हो। बस आपका रिविज़न होना चाहिए, बस टाइम को यूटिलाइज करना आपको आना चाहिए। ऑडियो से ये बेनिफिट होता है। और एक बार फिर से मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा, अगर अपनी Crack Exam application पे आप लोग Quiz वगैरह लगा रहे हैं तो वहाँ पे अगर कोई एडवर्टीजमेंट दिखता है तो प्लीज़ उस पर क्लिक ज़रूर करा करें। मुझे ऐसा लगता है आप लोग शायद मेरी बात को नज़रअंदाज कर देते हैं, तो प्लीज़ ऐसा ना करें। अच्छा चलिए अब कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछ लिए जाएँ। क्वेश्चंस लगाइएगा और देखिएगा कितने क्वेश्चंस आप लोगों से बन पा रहे हैं। बाकी हम इनको कल सॉल्व करते हैं। ये रहे क्वेश्चन आपके सामने।